हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में लोग बात करने वाले ipl 2022 के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है पंजाब किंग्स और गुजरात टाइटंस इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच शाम को 7:30 पीएम को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है DY Patil sports academy stadium Mumbai. देखो गुजरात तो ऑलमोस्ट क्वालिफाई हो रही है, बट पंजाब के लिए मैच बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर उनको क्वालिफाई होना है। आगे बढ़ने से पहले आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आपको रेगुलर फाइनल अपडेट्स मिलते हैं। टॉस से पहले जो पिच रिपोर्ट मिलता है वो भी आपको Telegram Channel पे ही बताया जाता है बहुत अच्छे से। तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाओ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो डीवाई पाटिल में अगर देखोगे तो न्यूट्रल विकेट्स देखने को मिली है। कुछ मैचेस में रन बने हैं, कुछ मैचेस में नहीं भी बने। अगर आप देखोगे तो लास्ट मैच में सीएसके ने 202 बनाए थे। डेवोन कॉनवे ऋतुराज गायकवाड़ की पार्टनरशिप तो आपको पता है 17-18 ओवर तक को कोई विकेट नहीं गिरा था। इवन एसआरएच ने भी अच्छा स्कोर कर लिया था। उससे पहले जीटी का स्कोर देख लो, उससे पहले एमआई वर्सेस सीएसके देख लो। तो पिच पे डिपेंड है कैसी पिच रहने वाली। ये हमें टॉस पे ही पता चलता है, टॉस से 10 मिनट पहले कि किस टाइप की पिच है, ड्राई पिच है, अच्छी बैटिंग के लिए पिच है, सी मूवमेंट है, जो भी कुछ होगा, ठीक है। और मैं आपको Telegram Channel पे इन्फॉर्म जरूर कर देता हूँ, तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाना। बात करते हैं दोस्तों पंजाब किंग्स की, ठीक है। इनके करीबन हो चुके हैं 9 मैचेस, 9 में से ये लोग जीते हैं 4 मैचेस, हारे हैं 5 मैचेस, ठीक है। अब इनके बचे हैं 5 मैचेस, 5 में से इनको 4 जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये इजीली क्वालिफाई होना चाहते हैं तो 5 में से 4 इनको जीतना पड़ेगा। 5 में से 3 जीतेंगे तो फिर इनका नेट रन रेट पे सीन आ जाएगा। 5 में से अगर 2 ही जीते तो फिर डिस्क्वालीफाई। हर साल इनके साथ यही होता है, ये अच्छा स्टार्ट करते हैं और फिर लास्ट में आके कहीं ना कहीं गेम ख़राब हो जाता है। कुछ इस तरीके से इनकी टीम है, अच्छी टीम है, टीम में कोई इश्यू नहीं, बट थोड़ा सा फॉर्म का कंसर्न है। Let's see कैसे खेलेंगे इस मैच में, ठीक है। अब इनके लिए शिखर धवन कंसिस्टेंट रहे कुछ इनिंग्स में, लाइक 43, 33, 35, 70, 88 not out. पिछले मैच में रन नहीं बने थे। सी ने मयंक अग्रवाल के साथ, वो मयंक अग्रवाल का सीजन नहीं आया जो पिछले 1-2 साल में देखने को मिला था। एज ए कैप्टन, मतलब कैप्टन बनने के बाद एक 52 की अच्छी पारी आई है, बट बाकी मैचेस में स्टार्ट मिला है, कन्वर्ट नहीं कर पाए, जैसे 32, 16, 24, 18, 25, बट कन्वर्ट नहीं कर पाए हैं। वही भानुका राजपक्षे की बात करें तो ये लेफ्ट हैंड बैटर है, अच्छा फॉर्म इन्होंने ओवरऑल दिखाया है। ज़्यादा मैचेस नहीं खेले, बट जब भी खेले 43, 31, 42 की अच्छी पारियाँ खेली। पिछले मैच में 2 डाउन आए थे, एक्चुअली 1 डाउन भेजा गया था जॉनी बेयरस्टो को, जिन्होंने 32 की पारी खेली थी। तो ऊपर नीचे ये हो सकता है अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, ये बात याद रखना। अब जॉनी का भी बहुत अच्छा फॉर्म नहीं, लियाम का फॉर्म अच्छा देखने को मिला, 64 इन्होंने बनाए थे जीटे के सामने ही लास्ट मैच में, मतलब लास्ट टाइम जब दोनों टीम्स के बैच में, बीच में मैच हुआ था, लियाम ने 64 की बढ़िया पारी खेली थी। बन वो पारी नहीं बनती because Rashid Khan की बॉलिंग में बहुत ईजी कैच भी ड्रॉप हुआ था लियाम लिविंगस्टन का, 17-18 रन जब बने थे। बट ओवरऑल इनका फॉर्म ठीक है। जितेश शर्मा का फॉर्म ठीक है, 23 इन्होंने बनाए थे I think जीटी के सामने ही। ऋषि धवन पिछले मैच में 21 बना के आए, not out. Rabada can bat, Rahul Chahar can bat, ये 22 राहुल चहर ने जीटी के सामने ही बनाए थे। बाकी यहाँ से मुझे कोई खेलता हुआ नहीं दिख रहा। बॉलिंग में संदीप शर्मा है, तीन मैचेस खेले इस साल, दो विकेट्स निकाली है। कगिसो रबाडा कंसिस्टेंट रहे, विकेट टेकिंग ऑप्शन रहे। ऋषि धवन को दो मैच में मिली है दो विकेट। अर्शदीप सिंह डेथ में जबरदस्त बॉलिंग करी, विकेट सिर्फ तीन है, बट जो इन्होंने इकोनॉमी रखी है छः से नीचे डेथ ओवर्स में, वो बहुत इंप्रेसिव रहा है। राहुल चहर की बात करें तो ये wicket taking option again important pick रहेंगे। लियाम लिविंगस्टोन आपको पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए मिल जाते हैं, तो इनका भी नोट करके चलना। बाकी Vaibhav Arora, Nathan Ellis, Odean Smith और Harpreet Brar, I don't think इनमें से कोई भी खेलेगा। बात करते गुजरात की तो भाई साहब सिर्फ एक ही मैच हारे, आठ मैचेस जीत चुके हैं नाइन मैचेस में से, और ये ऑलमोस्ट क्वालिफाई हो ही चुके हैं, अब ये बाहर नहीं जाने वाले। एक मैच जीत गए, ये आगे बात खत्म हो जाएगी इनकी, बट ये कोशिश करेंगे कि टॉप टू में फिनिश करें, मतलब दो चांसेस मिले और ऑलमोस्ट मुझे लगता है क्वालिफाई कर जाएंगे। कुछ इस तरीके से इनकी टीम रही थी। अब एक चेंज हुआ था, प्रदीप सांगवान को चांस मिला था यश दयाल के जगह पे ड्यू टू इंजरी, ठीक है, बट प्रदीप सांगवान ने अच्छा इंप्रेस किया था, अच्छे लेफ्ट आर्म पेसर है। अब बात करते हैं इनके लिए शमी और यश दयाल डालते थे पावर प्ले में, बट पिछले मैच में प्रदीप सांगवान खेले तो प्रदीप सांगवान ने डाला था, और डेथ में लॉकी फर्ग्यूसन, मोहम्मद शमी डालते हैं। अब शुभमन गिल एक 96 की पारी इन्होंने खेली थी पंजाब के सामने और एक 84 की पारी उससे पहले, बट बाकी मैचेस में इनका टोटल स्ट्रगल आया, इनके रन नहीं बने हैं। रिद्धिमान साहा ने एक 68 की बढ़िया पारी खेली थी सेकंड लास्ट मैच में, बट हर मैच में ना कुछ ना कुछ किया है, 26, 29 तो स्टार्ट दिया है। साई सुदर्शन ने अपना डेब्यू पंजाब के सामने ही किया था, 35 रन बनाए थे, तीन ही मैचेस खेलने का मौका मिला, बट अच्छे लगे हैं। हार्दिक पांड्या की बात करें, इनका फॉर्म अच्छा है, पिछले दो मैचेस में रन नहीं बने, बट ओवरऑल इनका फॉर्म अच्छा देखने को मिला है। ये जो 27 बनाए थे इनके साथ पंजाब के सामने ही बनाए थे, जिसमें रन आउट हुए थे। डेविड मिलर की बात करें तो छः रन नोट आउट बने थे उन्होंने पंजाब के सामने, बट इनका ओवरऑल फॉर्म बहुत ही ज़बरदस्त है। पिछले मैच में मैच विनिंग पारी खेली थी, थर्टी नाइन बनाए थे ट्वेंटी फोर बॉल में। राहुल टिवाटिया तो पंजाब को हमेशा याद रहता ही है, पिछले मैच में भी दो बॉल में दो सिक्सेस की जरूरत थी और ओडेन स्मिथ के सामने राहुल टिवाटिया ने दो सिक्सेस लगा दिए थे, तेरह बॉल बनाए थे तीन बॉल में। वो मैच एक्चुअली पंजाब जीत सकता था, बट वो हारा हुआ मैच पंजाब को राहुल टेवाटिया ने गुजरात को जिता दिया था। और पिछले मैच में मैच विनिंग पारी खेली, उससे पहले भी मैच विनिंग पारी खेली है, तो कंटिन्यू ये मैच विनिंग पारियाँ खेल रहे हैं। राशिद खान कैन बैट आपको पता है दो अच्छी पारियाँ ये भी खेल चुके हैं। बेंच पे मैथ्यू वेड है, विजय शंकर, अभिनव मनोहर, I don't think कोई भी खेलेगा। बॉलिंग में मोहम्मद शमी है, ठीक है। इनकी अगर बात करें तो कंसिस्टेंट विकेट टेकर है, एक ही मैच में विकेट लेस गए हैं। यश दयाल चार मैचेस खेले तो इन्होंने भी विकेट निकाली, बट पिछले मैच में इंजरी की वजह से खेल नहीं पाए। लॉकी फर्ग्यूसन का थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी रहा है अब तक सीजन अगर देखोगे तो स्टार्टिंग में अच्छी बॉलिंग करी थी, बट पीछे ना कुछ दो चार मैचेस में ज़्यादा विकेट्स इनको मिली नहीं है, बट ये जब विकेट निकालते बल्क में निकालते हैं। राशिद खान की जो तीन विकेट थी सबसे अच्छा परफॉर्मेंस इनका आया था पंजाब किंग्स के सामने ही। बाकी इनका भी सीजन ना बहुत इंप्रेसिव अब तक रहा नहीं है, बट इंपॉर्टेंट है। अल्जारी जोसेफ चार मैचेस में पांच विकेट्स निकाल चुके हैं। अल्जा प्रदीप सांगवान बहुत सालों बाद आईपीएल में खेले, ठीक है, बहुत पुराने प्लेयर। इनकी अगर मैं आपको स्टोरी बताऊँ ना, विराट कोहली और प्रदीप सांगवान दोनों ने एक ही टाइम पर अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेला था, तब इंडिया जीती थी विराट कोहली की कैप्टनसी में। बट आई थिंक उस टाइम पे ना दिल्ली और चल रहा था आरसीबी में, तो दिल्ली चली गई थी प्रदीप सांगवान के लिए, ठीक है, और आरसीबी ने रख लिया था विराट कोहली को। ये सीन हुआ था तब ऑक्शन में, ठीक है। <laughs> और फिर आपको पता है हिस्ट्री बन गई, विराट कोहली कहाँ पहुँच गए और प्रदीप सांगवान फिर उसके बाद गायब हो गए थे। बट उस टाइम पे प्रदीप सांगवान ने बहुत इंप्रेसिव यंग टैलेंट थे जो न्यू बॉल के साथ सिम मूवमेंट करवाते थे अच्छे खासे पेस के साथ। इस साल अच्छा दिखा है डोमेस्टिक सीजन, तो इनको चांस मिला है और पहले मैच में इन्होंने दो विकेट निकाले। हार्दिक पांड्या ने पिछले कुछ मैच में बॉलिंग नहीं करी, जब से इंजरी हुई है फिर से बॉलिंग नहीं कर रहे हैं और इसी वजह से टीम पाँच बॉलर्स के साथ खेल रही है। इवन राहुल तेवतिया को भी ज़्यादा बॉलिंग इस साल मिली नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं जीटी की, तो हेड टू हेड स्टैट्स में जीटी की ओर से शुभमन गिल का 64 का एवरेज है पंजाब के सामने, जिसमें 96 पिछले मैच में आए थे। रिद्धिमान शाह का 23 का एवरेज है, पिछले मैच में रिद्धिमान शाह ऑब्वियसली खेले नहीं थे, मैथ्यू वेड खेले थे। हार्दिक पांड्या का 26 का एवरेज है, राहुल तेवाटिया का 19 का एवरेज है। ये जो 53 बहुत अच्छे से याद आपका याद होगा आपको, आई थिंक क्वार्टर के सामने चार पाँच बॉल में पाँच सिक्सेस लगाए थे। मिलर ने पिछले मैच में छः रन बनाए थे। मिलर का फर्स्ट मैच था लास्ट वाला पंजाब के सामने, बिकॉज ये पहले पंजाब के लिए ही खेलते थे। विकेट्स में राशिद खान 21 विकेट्स इनके पंजाब के सामने, ये बात याद रखना। शमी को चार, सांगवान को भी चार विकेट से, हार्दिक पांड्या को चार है, टेवाटिया को चार है और लॉकी फर्ग्यूसन को तीन विकेट से। अब दोस्तों जो लास्ट मैच हुआ था दोनों टीम्स के बीच में, पंजाब और गुजरात टाइटंस के बीच में, उसमें मैथ्यू वेड तो फ्लॉप रहे थे, बट शुभमन गिल ने अच्छी पारी खेली थी, साई सुदर्शन अच्छे लगे थे, हार्दिक अच्छे लगे थे और मिलर और टेवाटिया ने फिनिश किया था, स्पेशली टेवाटिया ने। राशिद और राशिद को तीन विकेट्स थी, दर्शन नालकांडे उस मैच में खेले थे, डेब्यू मैच था आई थिंक, दो विकेट ले गए थे। बाकी शमी, हार्दिक पांड्या, लॉकी फर्ग्यूसन तीनों को एक एक विकेट मिला था। अब पंजाब की ओर से मयंक तो फ्लॉप थे, धवन ने 35 की पारी खेली थी, बेस्ट ऑफ फ्लॉप थे, बट लियाम लिविंगस्टन ने 64 की बढ़िया पारी खेली थी, जितेश शर्मा ने 23 बनाए थे, शाहरुख शाहरुख खान ने 15 बनाए थे, स्मिथ जीरो पे आउट हुए थे ओडियन स्मिथ, और रबाडा को इस मैच में दो विकेट थी, राहुल चहर को एक विकेट था, बाकी वैभव अरोरा, अर्शदीप सिंह और ओडियन स्मिथ तीनों विकेट लेस रहे थे, कोई भी। चलते प्लेयर बैटर्स पे, पंजाब के बैटर्स, गुजरात के बॉलर्स मयंक अग्रवाल, हार्दिक पांड्या आउट कर चुके हैं दो बार सात बॉल में और पिछले मैच में भी आउट किया था, इवन राशिद ने भी एक बार इनको आउट किया हुआ है। शिखर धवन, राशिद खान चार बार शिखर धवन को आउट कर चुके हैं, पिछले तीन इनिंग्स में तीन बार आउट किया, 2021 के दो मैचेस में और पिछले मैचेस में, पिछले मैच में भी, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। इवन लॉकी ने तीन बार आउट किया, हार्दिक ने भी एक बार आउट किया हुआ है। शमी के सामने बहुत रन बनाए, 69 बॉल में 108 रन। जॉनी बेयरस्टो, हार्दिक एक बार आउट कर चुके हैं, पिछले मैच में लॉकी फर्ग्यूसन ने आउट किया था, इवन लॉकी फर्ग्यूसन जॉनी बेयरस्टो को वनडे क्रिकेट में भी दो बार आउट कर चुके हैं। लियाम लिविंगस्टन, राशिद ने आउट किया है टोटल चार बार, पिछले मैच में भी आउट किया था, बहुत जल्दी आउट कर देते अगर कैच पकड़ा जाता, बट बाद में राशिद खान ने फिर से आउट किया था लियाम लिविंगस्टन को। लॉकी भी एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। और जितेश शर्मा, हार्दिक पांड्या, राशिद खान दोनों ने आउट नहीं किया। आई थिंक दर्शन नालकांडे ने पिछले मैच में जितेश शर्मा को आउट किया था। अब जीटी के बैटर्स वर्सेस आरसीबी के बॉलर्स में आपको आरसीबी नहीं होना चाहिए, यहाँ पे pbks होना चाहिए, पंजाब किंग्स, ठीक है।
तो जी हाँ कर लिया। शुभमन गिल रबाडा आउट कर चुके हैं दो बार, पिछले मैच में भी आउट किया था, रन देने के बाद आउट किया था, बट थर्टी टू बॉल में सिर्फ ट्वेंटी रन बनाए हैं। रबाडा के सामने रन नहीं बनाए थे, पिछले मैच में भी रन नहीं बनाए थे। राहुल चहर दो बार आउट कर चुके, अर्शदीप सिंह ने एक बार आउट किया है। रिद्धिमान साहा को रबाडा ने एक बार आउट किया और पिछले मैच में ऑब्वियसली रिद्धिमान साहा नहीं थे। साई सुदर्शन को पिछले मैच में राहुल चहर ने आउट किया था, यहाँ पे मैं हैशटैग से की साइन लगाना भूल गया, बट पिछले मैच में राहुल चहर ने ही आउट किया था। हार्दिक पांड्या रबाडा दो बार आउट कर चुके हैं, अर्शदीप सिंह ने एक बार आउट किया है, संदीप शर्मा एक बार आउट कर चुके हैं और पिछले मैच में रन आउट हुए थे Hardik Pandya. David Miller not out रहे थे पिछले मैच में, बट संदीप शर्मा ने एक बार आउट किया है। राहुल तेवतिया भी नॉट आउट रहे थे पिछले मैच में, बट कगिसो रबाडा ने इनको दो बार आउट किया हुआ है, एटीन रन देके, और संदीप शर्मा भी एक बार आउट कर चुके हैं। बनाते हैं small league team. Wicket keeper section में आपके पास है Wriddhiman Saha, Jonny Bairstow, Jitesh Sharma. Jitesh Sharma for grand league because batting order बहुत नीचे है। बात करते हैं साहा की, जॉनी बेयरस्टो की। साहा ओपन करते मोस्टली पब्लिक इनको लेगी, आप लेके चल सकते हो। अब देखो बेस्टो का क्या सीन है, पहले बात करते हैं भानुका राजपक्षा की। भानुका राजपक्षा का रोल क्या है इस मैच में, राशिद खान को टैकल करना, ठीक है। अब पहले एक दो ओवर में अगर विकेट गिर जाती है, पहले तीन ओवर में मान लो कि पंजाब का कोई एक विकेट गिर गया, तो मुझे लगता है जॉनी बेयरस्टो को वन डाउन भेज देंगे, ठीक है। बट अगर पाँच छः ओवर के बाद विकेट गिर रही है तो फिर ये लोग भानुका राजपक्षा को ही भेजेंगे राशिद खान को टैकल करने के लिए, क्योंकि राशिद खान पावर प्ले में आते नहीं, राशिद खान छः ओवर के बाद ही आते हैं, ठीक है। तो अगर बेस्टो आ गए वन डाउन तो बहुत अच्छी पिक है, फिर आपके लिए बहुत ज़बरदस्त गेम चेंजर बन के निकल सकते हैं स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में तो कैप्टन करना ही करना है। बट अगर वन डाउन जॉनी बेयरस्टो नहीं आए ना और पहले दो विकेट अगर जल्दी नहीं गिरी तो फिर ये लोग लियाम लिविंगस्टन को प्रमोट कर सकते हैं, बिकॉज लियाम लिविंगस्टन ने राशिद को अच्छा खेला भी और रन बनाए भी राशिद के सामने, ये बात याद रखना। तो बेस्टो को आप लोग गेम चेंजर कंसिडर करो, जो आपके लिए गेम चेंजर साबित हो सकते हैं। मेरा मन है नहीं बेस्टो को लेना, बट मैं as a game changer consider करके अभी के लिए जॉनी को बेस्टो को ले रहा हूँ। आप शाह के साथ सेफ जा सकते हो, बिकॉज बेस्टो का कुछ बोल नहीं सकते, फॉर्म अच्छा नहीं है। चलते बैटिंग सेक्शन में शिखर को मैं ले रहा हूँ, मैं डेविड शुभमन गिल को भी ले रहा हूँ, ठीक है। अब आते हैं मिलर, कंसिस्टेंट रहे, शुभमन गिल से अच्छा किया भी हुआ है। गिल फ्लॉप हो जाते तो मिलर रन बनाते ही है, ये बात याद रखना। तो आप चाहो मिलर को ले सकते हो, मैक्सिमम पब्लिक ले रही है। फिर आते हैं मयंक, कंसिस्टेंट नहीं रहे, इन्होंने विकेट्स अपनी फेंकी ऑलमोस्ट हर मैच में, ये बात याद रखना। मैंने ऑलरेडी बता दिया, बेस्टो या फिर जॉन भानुका राजपक्षा, दोनों में से कोई एक प्लेयर आपके लिए इस मैच में गेम चेंजर रहेगा। भानुका राजपक्षा टैकल करेगा राशिद खान को और रन बनाने की कोशिश करेगा, या तो विकेट दे देगा या तो रन बना जाएगा, ये बात याद रखनी, आपके लिए गेम चेंजर पिक बन सकता है, अच्छे फॉर्म में है। साई सुदर्शन वन डाउन आता है, ये भी एक अच्छे डिफरेंशियल पिक है ग्रैंड लीग के लिए, और कोई मुझे यहाँ पे खेलता हुआ नहीं दिख रहा। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, हार्दिक को मैं ले रहा हूँ, मैं लियाम लिविंगस्टन को ले रहा हूँ। लियाम लिविंगस्टन को लेने का वैसे मेरा मन नहीं था, बट इस मैच में ना प्रमोट किए जा सकते हैं एट नंबर फोर, और आपको पता है कि रन बना देते हैं बिकॉज ये एग्रेसिव खेलते हैं, उस चक्कर में बीस पच्चीस भी बना देना तो इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, अच्छे फील्डर है और जरूरत पड़ने में बॉलिंग कर जाते हैं। राहुल तेवतिया ग्रैंड लीग में ही ट्राई करो बिकॉज बैटिंग मिलती है तो अच्छा कर ही जाते हैं, स्पेशली पंजाब के सामने तो अच्छा करते हैं। Rishi Dhawan is very good differential pick for grand league, और कोई मुझे यहाँ पे खेलता हुआ नहीं दिख रहा। चलते बॉलिंग सेक्शन में, यहाँ पे पाँच तगड़े बॉलर्स है, जिसमें एक कगिसो रबाडा है, शमी है, राशिद है, राहुल चहर है, लॉकी फर्ग्यूसन है, पांच तगड़े बॉलर्स है, ठीक है। अब थोड़ा सा लॉकी फर्ग्यूसन का सिलेक्शन बहुत कम है, 22% ओनली सिलेक्शन है। अब यहाँ पे गेम चेंजर्स देखो, अल्जारी जोसेफ की हम लोगों ने हर मैच में बात करी है, हमेशा से आपके लिए डिफरेंशियल पिक है, इनको ट्राई करते रहो, इनको ग्रैंड लीग में कैप्टन करते रहो, बिकॉज एक मैच में आके ये चार विकेट निकालने की काबिलियत रखते हैं, ठीक है, इनकी बात याद रखना। प्रदीप सांगवान ने अच्छी बॉलिंग करी थी पिछले मैच में, ट्राई कर सकते हो। बाकी अर्शदीप सिंह देखो बॉलिंग हर मैच में अच्छी करी है, बट विकेट्स नहीं मिल रहे, अगर विकेट्स नहीं मिल रहे तो फिर हमारे कुछ काम के नहीं। संदीप शर्मा ग्रैंड लीग रोटेट कर सकते हो और कोई मुझे यहाँ पे खेलता हो नहीं दिख रहा। अब यहाँ पे मैं लॉकी फर्ग्यूसन अल्जारी जोसेफ में फिर से कंफ्यूज हूँ, बट मैं लॉकी को ही प्रेफर करूँगा अभी के लिए। बाकी हम लोग फाइनल टीम में अल्जारी जोसेफ को भी ले सकते हैं। ये पाँच बॉलर्स मैं डेफिनेटली लेके चलूँगा। अब हमें लेना है फाइनल बैटर, नाइन क्रेट्स हमारे पास बचते हैं। आप मिलर ले लो, आप मयंक ले लो, आप भानुका राजपक्षा ले लो, तीनों में से आप कोई भी ले सकते हो। मयंक का फॉर्म अच्छा नहीं है, मिलर का फॉर्म अच्छा है, बट बैटिंग ऑर्डर नंबर चार पे रहेगी, माफ करना पाँच पे रहेगी, बिकॉज नंबर चार पे हार्दिक आएंगे, नंबर पाँच पे मिलर आएंगे, ये बात याद रखना। भानुका राजपक्षा या तो वन डाउन आएंगे या तो टू डाउन आएंगे, मयंक ओपन करेंगे। तो आप जो आपको ठीक लगे, आपको लग रहा है मयंक रन बनाएंगे ले लो, आपको लग रहा है नहीं बनाएंगे भानुका राजपक्षा रन बनाएंगे, रन भानुका राजपक्षा ले लो, ये आपका कॉल है। I am now with Mayank Agarwal, फिर से ट्रस्ट करके मयंक के साथ जाएंगे, बाकी फाइनल टीम में चेंज कर सकते हैं। मैं फिर से कहूँगा जॉनी का फिफ्टी फिफ्टी इस मैच में, राशिद खान के सामने फ्लॉप हो सकता है, आप इनको ड्रॉप करके सिंपल से ऑप्शन आपके लिए है रिद्धिमान शाह, उनको ले लो। आप मयंक को ड्रॉप करके मिलर ले सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा। और आप लॉकी के जगह पे भी डायरेक्टली भानुका राजपक्षा को ले सकते हो या फिर बेस्टो को भी ले सकते हो, मतलब बेस्टो प्लस शाह, माफ करना लॉकी फर्ग्यूसन के जगह पे आप लोग डायरेक्टली शाह को भी ले सकते हो, बेस्टो प्लस शाह के साथ भी जा सकते हो, या तो फिर आप लोग क्या कर सकते हो लॉकी को ड्रॉप करके सीधा सीधा भानुका राजपक्षा को भी ले सकते हो, तो आपका कॉल है, ठीक है। मैं लॉकी को अभी के लिए बैक कर रहा हूँ एज अ गेम चेंजर। तो इस मैच में मेरे लिए तीन गेम चेंजर है, एक तो है जॉनी बेयरस्टो, भानुका राजपक्षा, दो दोनों में से कोई एक पिक मुझे लगता है एक अच्छा गेम चेंजर बन सकता है। और बॉलिंग सेक्शन में Lockie Ferguson plus Alzarri Joseph, इन दोनों में से कोई एक गेम चेंजर बन सकता है, ठीक है। तो चार ऑप्शन से चार में से दो मुझे लगता है गेम चेंजर बनने चाहिए, बाकी देखते हैं किस तरीके से मैच चलेगा, बट राइट नाउ मेरी ये टीम बनती है। अब यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन से अगर बैटर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हो तो शिखर धवन, हार्दिक पांड्या, ये आपके दो सेफ ऑप्शन है। Lockie is also very good option, माफ करना Liam Livingstone is also very good option, but अभी बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा इनका पाँच नंबर पे जा चुका है, नंबर चार पे आ गए तो बहुत सॉलिड ऑप्शन है, तो इनको भी आप कंसिडर कर सकते हो, बट ये थोड़े सेफ ऑप्शन है, मोस्टली पब्लिक इन दोनों को करेगी, ठीक है। मयंक और शुभमन गिल कंसिस्टेंट नहीं है। बॉलर्स में ट्राई करना चाहते हो तो मैं कगिसो रबाडा, राशिद खान, ये दोनों आपको रिकमेंड करूंगा। थर्ड इज मोहम्मद शमी, तो आप जो चाहे कैप्टन वाइस कैप्टन से लेना चाहो ले सकते हो, थोड़ा सा कैप्टन वाइस कैप्टन से इस मैच में कंफ्यूजन रहेगा। शिखर धवन के साथ जाना, हार्दिक के साथ जाना, हार्दिक बॉलिंग नहीं करे, अगर बॉलिंग करते हार्दिक तो हम लोग आग बंद करते, हार्दिक को कैप्टन से दे देते, अभी भी दे सकते हो बिकॉज कंसिस्टेंट रहे विथ बैट, तो ये आपका कॉल रहेगा। So right now I am going with Hardik Pandya as my captain, high risk है बट मैं हार्दिक को दे रहा हूँ मेरी कैप्टनसी। वीसी में सोच रहा था शिखर, कगिसो और राशिद खान में तीनों में से किसे किया जाए। Right now I am going with Rashid Khan as my vice captain. Form अच्छा नहीं है बट इन्होंने पंजाब के सामने पिछले मैच में भी अच्छा किया था ओवरऑल इनके head to head stat Punjab के सामने अच्छे हैं, प्लेयर मैचअप्स इनके तगड़े हैं और पंजाब खेलती है एग्रेसिव क्रिकेट, तो उस चक्कर में विकेट्स राशिद को मिल सकती है। तो ये हो गए मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन। आप अपना डिसीजन ले सकते हो, आप शिखर के साथ जा सकते हो, लियाम के साथ जा सकते हो और बड़ा के साथ जा सकते हो, ये आपका कॉल रहेगा। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी, तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर दो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। Thank you so much guys for watching.